हेलो एवरीवन, आज मैं आपको अपने गार्डन से, Terrace Garden से वो वाले प्लांट्स दिखाऊंगी जो अक्सर मैं नहीं दिखा पाती हूँ। क्रोटोन से शुरू करते हैं। ये सर्दियों में सुप्तावस्था में था, डॉर्मेंट था। अभी आप इसकी स्टेम पे भी ग्रोथ देख सकते हैं, हल्की हल्की सी ग्रीनिश डॉट से नज़र आ रहे हैं। और दो ब्रांचेस हैं इस क्रोटोन की, दोनों में ही एक में तो काफ़ी बड़ी फ्लावर शूट्स निकल गई हैं और दूसरे में थोड़ी छोटी छोटी सी फ्लावर शूट्स निकलना शुरू हुई हैं और दो ही निकलनी हैं उसमें भी। दो साल पुराना है ये मेरा प्लांट और कटिंग से बड़े इजीली प्रोपेगेट हो जाता है। मैं जबकि इसको नर्सरी से ही लेके आई हूँ। इसके ऊपर मैंने ये एक पॉट रखा हुआ है, इसमें एक बहुत ही विशाल काय अरेका पाम है। बहुत लंबे अरसे से मेरे घर में है ये। थोड़े से और मैंने पॉट्स यहाँ रखे हैं। हेज प्लांट है पर्पल वाला, पर्पल या वॉयलेट कलर जो मिक्स होता है। और यहाँ पे क्रोटोन के नीचे मैंने आइस प्लांट लगाया था, डार्क पिंक या मजेंटा कलर। तो इसकी ये जो डंडियाँ सी सूख गई हैं ना, इनके ऊपर की जो फ्लावर बड्स थी उनसे मैंने अभी अभी सीड्स कलेक्ट किए हैं। एक्चुअली मैं थोड़ा से डिलेमा में थी, मुझे पता नहीं चल रहा था इसके सीड्स कैसे कलेक्ट करने हैं या कैसे रंग के होंगे, कितने बड़े होंगे। तो आज मैं सक्सेसफुल हुई हूँ। पहले भी मैंने ट्राई किया सीड्स कलेक्ट करने का, लेकिन आज मुझे छोटे-छोटे पिंकिश कलर के सीड्स इन सीड पॉड में से मिले हैं। तो आप भी अगले साल के लिए इसी तरह से सीड्स को कलेक्ट करके रख लीजिए। ये जो हल्के हल्के दाने हैं ये सीड सीड्स हैं और सीड पॉड्स एक साइड में मैंने इकट्ठे कर दिए हैं। तो एक रिक्वेस्ट है साथ साथ कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर उसे लाइक करें और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। सब्सक्रिप्शन, शेयर्स, लाइक्स, कमेंट करना सभी कुछ फ्री है। तो ये क्रोटोन के साथ इधर ये हेज वाला प्लांट जो मैंने बताया, हेज डुरांटा, इसमें मैंने बड़ी सारी कटिंग्स प्रोपेगेट करने की कोशिश की थी श्रिम्प प्लांट की, वो काफ़ी सारी ड्राइड हो गई हैं। पेंजी में भी मैं सीड्स ढूंढ रही थी तो अभी सीड्स नहीं बने हुए। इसमें येलो शेड है, येलो और मैरून का मिक्स है। और मैंने देखा तो पर मुझे सीड पॉड्स नज़र नहीं आए। एस्टर मुझे यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा ख़राब होना शुरू हो गया हुआ है। पिंक कलर है, पिंक और येलो का कॉम्बिनेशन। और बैक साइड में जो छोटा सा पॉट है उसमें भी एस्टर है और पीस लिली पड़ा हुआ है, छोटा सा पीस लिली का प्लांट है।
और पिटूनिया को तो देख देख के बोलते हैं ना कि रूह नहीं भरती, वो हाल है। इसके फ्लावर्स तो इतने सारे होते हैं। ये मैं आपको अरेका पाम भी दिखा दूँ और दूर से भी दिखा देती हूँ मैं आपको ये कैसा लगता है ये वाला कॉर्नर। थोड़े से ही पॉट्स हैं, थोड़े से ही प्लांट्स पड़े हुए हैं यहाँ पे। तो मैंने कोशिश की हुई कि गर्मियों के लिए इनको यहाँ पे अरेंज कर दूँ। अरेका पाम तो गर्मियों में बिल्कुल झुलस जाता है। लास्ट ईयर का मेरा एक्सपीरियंस है, इसलिए मैंने इसको पहले ही यहाँ पे रख दिया था। और ये जो पॉट है, इसमें फोर ओ क्लॉक प्लांट है, एक यूफोर्बिया, ये वाला यूफोर्बिया की वैरायटी है और नीचे मनी प्लांट भी लगा हुआ है। इधर एक और क्रोटोन है मेरे पास, ये भी मैं नर्सरी से लाई थी, ये भी बिल्कुल डॉर्मेंट था सर्दियों में, अभी इसमें ग्रोथ होना शुरू हुई है। इसमें एस्टर भी है पर्पल कलर का और साथ में आप फर्न देख सकते हैं और फर्न में ही आयरजिन का प्लांट भी लगा हुआ है। पिंक कलर का आयरजिन प्लांट है या ब्लड लीफ बोलते हैं उसको। और इधर बहुत सारे फूलों वाला बोगनविलिया प्लांट। अगर ज़्यादा पानी डालोगे तो पत्ते पत्ते आएंगे, कम पानी डालोगे तो इसमें फ्लावर्स ज़्यादा आएंगे। और इसमें जेड तो हैंग कर रहा है इस वाले पॉट में और ये सकुलेंट लगा है और एक बास्केट प्लांट लगा हुआ है। यहाँ पर है जैकब्स कोट या कॉपर लीफ प्लांट, इसके पत्ते बहुत शोई होते हैं। उसके साथ नीचे ये जो प्लांट है ये मैं रोड साइड से लेके आई थी, किसी ने अपने घर से अपरूट करके प्लांट फेंका हुआ था। लास्ट बरसात के दिनों के बाद की बात है ये। तो मुझे कलाथिया लगता है, बाकी पता नहीं कौन सा प्लांट है ये। और यहाँ पे एक छोटी सी कटिंग सीडम की लगाई हुई है और जेली बीन्स के प्लांट्स भी आपको नज़र आएंगे, पीछे दो प्लांट्स हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये कलाथिया ही है या कोई और प्लांट है। और इधर ये कॉपर लीफ वाला प्लांट इसके साथ ये पड़ा हुआ है। इस प्लांट के साथ आगे फिर से अरेका पाम है। ये थोड़ा ज़्यादा धूप में तो आप देख सकते हैं पत्तियों के टिप्स थोड़ा ब्राउन होना शुरू हो गए हुए हैं। तो धूप तो इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा बुरा असर करती है। जिरेनियम इस पॉट में किसी टाइम में मेन प्लांट था, अब इसमें लेमन ग्रास मेन प्लांट बन गया हुआ है। जिरेनियम बहुत छुप सा गया है, पर फ्लावरिंग फिर भी जिरेनियम में अच्छी हो रही है। और इसके साथ यहाँ पे फाइकस की वैरायटी है और इस वाले पॉट में मैंने बहुत सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं। बोलिवियन जू है, कैक्टस रोज़ है और ये फिर से यूफोर्बिया की वैरायटी है जो बहुत ज़्यादा ग्रीनरी ऐड करती है। ये टिप के ऊपर जो येलो लीव्स नज़र आ रही हैं ये कैक्टस रोज़ के लीव्स हैं। और यहाँ नीचे एक पॉट में टमाटर का प्लांट लगा है और मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे टमाटर भी लगे हुए हैं। ये प्लांट जो है इसको पूरी सर्दियाँ छाया ज़्यादा मिलती है और धूप कम मिलती है। आजकल इसको थोड़ा ज़्यादा धूप मिलना शुरू हुई है। तो ये पूरा टमाटरों से भरा हुआ है और अपने आप ही बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। इसको मैंने सहारा दिया हुआ है इसी प्लांट का। पीछे आपको युक्का नज़र आएगा और पेंसिल कैक्टस, बहुत ही बड़ा पेंसिल कैक्टस है। तो यहाँ इसके नीचे जो टमाटर है उसमें मैंने ये यूफोर्बिया जो साथ में प्लांट पड़ा है बड़े वाला, उसकी ही कटिंग लगाई हुई है। इधर नीम भी है लगी हुई बीच में। और ये एक ढक्कन है किसी ड्रम का, उसमें मैंने बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट्स इकट्ठे करके रख दिए हैं। केल है अलग टाइप की, और दो केल के साथ आप बेबी रबर प्लांट भी देखेंगे, यूफोर्बिया मिली और एक और प्लांट है जिसका मुझे नाम नहीं पता। यहाँ पर कद्दू है, बीन्स हैं और भिंडी के प्लांट लगे हुए हैं। कंपेनियन गार्डनिंग करने की मैंने कोशिश की हुई है। और गागर के ऊपर मैंने ये मनी प्लांट रखा हुआ है। इन प्लांट्स के बिल्कुल ऑपोजिट साइड में भी कुछ प्लांट्स हैं। ये फिलोडेंड्रॉन है, बड़ा महंगा होता है नर्सरीज में, और ये सीडम में तो भर भर के फूल आ रहे हैं, बहुत सारे फ्लावर्स हैं। इस तरह के जो प्लांट्स होते हैं उनमें हम फ्लावर्स को काट देते हैं, पर मुझे अच्छे लग रहे हैं इसलिए मैंने रखा हुआ है। इजी टू ग्रो प्लांट है, अगर फ्लावर लगे भी रहेंगे तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। नेस्टर्शियम है, इसके वेरीगेटेड लीव्स हैं। और यहाँ पर यूफोर्बिया मिली फिर से, और छोटे-छोटे प्लांटर्स हैं जिनमें छोटे-छोटे कैक्टस और सकुलेंट्स लगे हैं। ये पता नहीं इसका नाम क्या है, है ये कैक्टस की वैरायटी है, थोड़ी सी ग्रोथ हुई है इसमें इस साल। और नीचे है डुरांटा, अगावे और ड्रेसिना है। यहाँ पर लीनोफाइलम है एक मग में, और उसके ऊपर ये मदर ऑफ मिलियंस है। दूसरा एक मदर ऑफ मिलियन ये लगा हुआ है। इसमें आपको एजेस के ऊपर छोटे-छोटे प्लांटलेट्स नज़र आएंगे। कोई कोई ये देखिए यहाँ पे दो डॉट्स जैसे जो नज़र आ रहे हैं, ये इसके बेबी प्लांट्स हैं। और नीचे ये घोस्ट प्लांट देखो कितना ग्रैंड और कितना सुंदर लग रहा है, कितना बढ़िया लग रहा है। और दो तरह के मेरे पास एलोवेरा के प्लांट्स हैं, और इधर एक प्लांटर में ही फिर से एस्टर है, पेटूनिया है और गेंदे के प्लांट लगे हुए हैं, और तीनों में ही फ्लावरिंग हो रही है। अब मैंने इनको उठा के अब शेडेड एरिया में कर दिया हुआ है। और ये वॉल पे जो कलाकृति है ये इस नाचीज़ के हाथों ने बनाई हुई है दो साल पहले लॉकडाउन में, तो दूर से कुछ ऐसा नज़र आता है। Thanks for watching.